Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening to all of you and I most welcome to my YouTube channel. So dear learners, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे Agriculture. ओके, प्राइमरी एक्टिविटीज़ का चैप्टर जो है वो हम कवर कर रहे हैं। उसमें हमने दो एक्टिविटीज़ को डिटेल में डिस्कस किया था, hunting and gathering and second is pastoralism. Okay, तो आज के इस लेक्चर में हम इंटायर Agriculture में क्या-क्या आता है वो सारी चीज़ें आज ही के लेक्चर में कवर करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं Agriculture. ओके, तो Agriculture को लेके अगर बात की जाए, जैसे हमने हंटिंग गैदरिंग किया था, हंटिंग गैदरिंग में सबसे पहले टाइम पे, एंशिएंट टाइम पे पीपल क्या करता था, हंटिंग करता था, गैदरिंग करता था ना। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता पेस्टोरलिज्म आया, then उसके बाद Agriculture सिस्टम आया। ठीक है, Agriculture की अगर बात की जाए, जितनी भी प्राइमरी एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है, उन सब में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट अगर कोई है तो वो Agriculture है। मतलब जितने भी प्राइमरी एक्टिविटीज़ हम डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट हम माइनिंग के ऊपर बात करेंगे, तो उन सब में से जो इम्पोर्टेंट प्राइमरी एक्टिविटी मानी जाती है that is Agriculture. ठीक है, क्योंकि ये आज के टाइम पे भी Agriculture की वजह से मतलब आ, पैसा कमाया जाता है, इसको कमर्शियल बनाया जाता है। मतलब एक कंट्री में अगर Agriculture सिस्टम है तो उस कंट्री की जो इकॉनमी है वो इस Agriculture की वजह से बढ़ रही है। ठीक है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक्टिविटी मानी जाती है। कौन सी? Primary activity. ओके, अब वर्ल्ड की जो हाफ ऑफ द पॉपुलेशन है वो Agriculture के ऊपर डिपेंड है अगर देखा जाए तो। ठीक है, और मोस्टली कौन सी कंट्रीज आती है इसमें? डेवलपिंग कंट्रीज। ठीक है, जितनी भी डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो Agriculture सिस्टम में ज़्यादा इन्वॉल्व हैं। ठीक है, उनमें 65% जो पॉपुलेशन है, अबाउट 65% पॉपुलेशन वो Agriculture के ऊपर डिपेंड है डेवलपिंग कंट्रीज़ में। ऐसा नहीं कि डेवलप्ड कंट्रीज़ में Agriculture नहीं होता, डेवलप्ड कंट्रीज़ में भी होता है। ठीक है, आज के टाइम पे तो जितने भी आप डेवलप्ड कंट्रीज़ ले लो, ठीक है, वहाँ पे आप देखो Agriculture सिस्टम बहुत अच्छे से हो रहा है। इवन के वहाँ पे ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजीज आई हैं, ऐसी ऐसी मशीनरीज आई हैं, ठीक है, उस Agriculture को उन्होंने कमर्शियल बना दिया और उसी के थ्रू जो है मतलब वो पैसा कमा रहे हैं। ठीक है, कंट्री की इकॉनमी उसी के थ्रू बढ़ रही है। तो अगर हम बात करें मेथड्स ऑफ फार्मिंग के ऊपर, तो मेथड्स ऑफ फार्मिंग के बेसिस पे डिफरेंट टाइप्स की क्रॉप्स को ग्रो करवाया जाता है और लाइव स्टॉक की रेयरिंग की जाती है। ठीक है, उसमें जो आ, कुछ एग्रीकल्चरल सिस्टम है, मेन एग्रीकल्चरल सिस्टम, वही हम इस इंटायर लेक्चर में कवर करेंगे। उनमें से नंबर वन आता है subsistence agriculture, then intensive subsistence agriculture, then plantation, then extensive commercial grain cultivation, then mixed farming. Okay, उसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट, ठीक है, ये सारे के सारे क्या हैं, एग्रीकल्चरल सिस्टम्स हैं, ठीक है। इन डिफरेंट Agriculture सिस्टम्स के थ्रू Agriculture किया जाता है, ठीक है, वर्ल्ड के डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स में। तो नेक्स्ट हमारा क्या आता है, that is dairy farming, then Mediterranean agriculture, then market gardening and horticulture, then cooperative farming, then collective farming, ठीक है। ये कुछ डिफरेंट एग्रीकल्चरल सिस्टम्स हैं जिनके थ्रू मतलब वर्ल्ड के डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स में Agriculture किया जाता है, ठीक है। तो चलिए वन बाय वन हम इनको डिस्कस करेंगे, ठीक है, अच्छे से। तो सबसे पहला जो हमारा आता है that is subsistence agriculture, ठीक है। क्या आता है, सबसिस्टेंस Agriculture। सबसिस्टेंस Agriculture की अगर बात की जाए, इसमें क्या होता है कि इसमें कुछ ऐसे एरियाज होते हैं मतलब जहाँ पे हमारे पास एरियाज बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। उन एरियाज़ में जैसे पहले टाइम पे होता था ना, पहले टाइम पे लोगों के पास ज़मीन बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, तो उस ज़मीन पे उतनी ही उतनी ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं होती थी जितनी कि आज के टाइम पे आ, कम मतलब लैंड हेक्टर जो होता है हमारे पास कम होता है, ठीक है, उस पे कम से कम ज़मीन पे ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रोडक्शन करते हैं। तो पहले टाइम पे जो होता था that is subsistence agriculture, ठीक है, मतलब प्रिमिटिव सोसाइटी जो थी तब जो Agriculture सिस्टम तब किया जाता था that is subsistence agriculture, क्योंकि उस टाइम पे इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, इतनी मशीनरीज नहीं थी, तो उनके पास ज़मीन तो बहुत ज़्यादा होती थी लेकिन उसके कंपैरिजन वहाँ पे प्रोडक्शन उतनी ज़्यादा नहीं हो पाती थी, ठीक। अब सबसिस्टेंस Agriculture को टू ग्रुप टू ग्रुप्स में डिवाइड किया हुआ है। First is primitive subsistence agriculture and second is intensive subsistence agriculture, okay. तो पहले देखते हैं प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture क्या है। प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture जो है ये वो एग्रीकल्चरल सिस्टम है जो प्रिमिटिव सोसाइटीज़ के दौरान जो है वो होता था। आज के टाइम पे भी है, ऐसा नहीं कि आज के टाइम पे, पे नहीं है। जब आप इसको आगे नेक्स्ट डिटेल में पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगा कि आज के टाइम पे प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture होता है। इसका दूसरा नाम है that is shifting cultivation. अब आपको समझ में आया होगा कि प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture क्या है। अब देखिए इसको दूसरा नाम जो है शिफ्टिंग कल्टीवेशन, इसी के नाम से ही हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि ये क्या करते हैं। ये मतलब कुछ पर्टिकुलर कोई एक पीरियड होता है जहाँ पे वो एक जगह उस ज़मीन के ऊपर कल्टीवेशन करते हैं, Agriculture करते हैं, लेकिन उसके बाद क्या होता है कि वो शिफ्ट कर जाते हैं किसी दूसरे रीजन में, किसी दूसरे एरिया में चले जाते हैं, ठीक है। उसी को शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बेसिकली ये जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन होती है ये बहुत सारे ट्राइब्स जो हमारे रह रहे हैं, ठीक है, ट्रॉपिकल रीजन्स में, ये वो करते हैं। द ट्राइब्स क्या होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं पर्टिकुलर किसी सीजन की वजह से, है ना। जैसे सीजन चेंज हो रहे हैं तो वो आप हमारे राजौरी में जे एंड के में ही देखिए, यहाँ पे ट्राइबल पीपल्स मूव करते रहते हैं, ठीक है, समर में कहीं तो विंटर में कहीं, तो वो अपने साथ जहाँ पे भी जाते थे वहाँ पे कल्टीवेशन करते थे, that is shifting cultivation, ठीक है। अब शिफ्टिंग कल्टीवेशन का एक और रीज़न भी है, वो मैं नेक्स्ट बताऊंगी, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं कि कहाँ कहाँ पे ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन करने को मिलती है, ठीक है। फर्स्ट अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है उस रीजन में मतलब हमें शिफ्टिंग कल्टीवेशन जो है वो देखने को मिलती है, ठीक है। साउथ एंड सेंट्रल अमेरिका, ठीक है, साउथ ईस्ट एशिया, वर्ल्ड के इन कुछ पार्ट्स में हमें क्या देखने को मिलता है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन, ओके। नेक्स्ट यहाँ पे हम देखेंगे कि जो अभी मैंने आपको बताया कुछ एरियाज हैं प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture को लेके, वो कौन-कौन से हैं। जैसे अभी मैंने आपको बताया कि प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture में हमारा अफ्रीका कॉन्टिनेंट आ जाता है, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए अफ्रीका कॉन्टिनेंट को लेके, ये देखिए ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट का मैक्सिमम जो रीजन है, मैक्सिमम पार्ट्स जो हैं इसके, वहाँ पे प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद हमारा साउथ एंड सेंट्रल अमेरिका, ठीक है, आप ये देखिए ये हमारा साउथ एंड सेंट्रल अमेरिका जो है, यहाँ पे आपको प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture देखने को मिलेगा, ठीक है। वर्ल्ड में इन रीजन्स पे इस टाइप का Agriculture होता है, ठीक है। उसके बाद south and south east Asia, ये देखिए ये वाला region south and south east Asia, यहाँ पे प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture होता है। क्लियर। वर्ल्ड में आपको बच्चे ये मैप भी ड्रा करके यहाँ पे प्रेजेंट कर देना इन रीजन्स को कि कहाँ कहाँ पे होता है, ओके। उसके बाद नेक्स्ट देखिए कि जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन है, ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन का डिटेल में आप मीनिंग देखते हैं कि होता क्या है। वैसे तो मैंने आपको अभी थोड़ा सा जस्ट बताया कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या होता है कि जब जो ट्राइबल पीपल्स होते थे वो जब जहाँ पे जिस जगह पे मूव करते थे अपने साथ साथ वहीं पे उसी दूसरे रीजन में कल्टीवेशन स्टार्ट करते थे। बट ऐसा था कि उस एक पर्टिकुलर रीजन में वो कल्टीवेशन क्यों नहीं करते थे, उसके पीछे ये रीज़न था कि वहाँ की सॉइल की फर्टिलिटी जो है वो मेंटेन नहीं रहती थी अगर वहाँ पे कंटिन्यूसली एक ही जगह पे वो कल्टीवेशन करेंगे। तो उससे क्या होता था कि जहाँ पे भी जाते थे वो, ठीक है, जहाँ पे भी जाते थे मतलब एक सीजन्स की वजह से वो मूव करते थे अपने लाइफ स्टॉक को अपने साथ लिए हुए, है ना। वो मैंने आपको नोमैडिक हर्डिंग में बताया था कि कैसे वो मूव करते हैं। तो वो जब जिस जगह पे जाके रह रहे होते हैं वहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे जो भी नेचुरल वेजिटेशन होती है उसको सबसे पहले तो वो काटते हैं। अगर फॉरेस्ट हैं, ट्रीज हैं, उसको काट के उस जंगल को, मतलब अगर वहाँ पे वो जो रीजन है उसको जला के, जलाने के बाद वहाँ पे जो भी एशेज होती हैं उनको वहाँ पे एज अ फर्टिलिटी वहाँ पे यूज़ किया जाता है, ठीक है। मतलब उस एरिया को साफ करके जला के वहाँ पे जो ऐश होती है उसको as a fertility of of the soil जो है वो यूज़ किया जाता है। आप देखिए हमारे यहाँ पे हम भी जब Agriculture सिस्टम करते हैं, अगर वहाँ पे कोई वेजिटेशन है या वहाँ पे कोई ग्रासेस है तो हम भी उसको जला देते हैं, ठीक है। उससे जो ऐश वगैरह रहती है उससे क्या होती है, सॉइल की फर्टिलिटी रहती है ना।
तो शिफ्टिंग कल्टीवेशन को इस वजह से स्लैश एंड बर्न Agriculture भी कहते हैं। किस वजह से? जब उस एरिया की पर्टिकुलर जो वेजिटेशन होती है उसको जब हम जलाते हैं तो इसीलिए उसको दूसरा नाम क्या पड़ गया, शिफ्टिंग कल्टीवेशन का ही स्लैश एंड बर्न Agriculture. आपको एग्जामिनर ऐसे भी पूछ सकते हैं स्लैश एंड बर्न Agriculture के ऊपर शॉर्ट नोट लिखें या शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या होता है ना, ये चीज़ें, इसलिए आप सारे नाम याद रखेंगे, ठीक है। अब इसको शिफ्टिंग कल्टीवेशन को डिफरेंट नाम से डिफरेंट रीजन में जाना जाता है, मतलब अलग-अलग रीजन में अलग-अलग नाम से इसको जानते हैं लोग। इसको प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture नहीं, मतलब उस, उस नाम से वर्ल्ड में, इंटायर वर्ल्ड में नहीं जाना जाता, या फिर शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी नहीं कहते। अलग-अलग पार्ट्स जहाँ पे ये, जैसे अफ्रीका रीजन हो गया, सेंट्रल अमेरिका हो गया, ये सारे रीजन्स, हमारा साउथ ईस्ट एशिया हो गया, यहाँ पे अलग-अलग नाम से शिफ्टिंग कल्टीवेशन को जाना जाता है, ठीक है। जैसे इम्पोर्टेंट देखिए, कॉम्पिटिटिव एग्जाम कितने भी आप दें, वहाँ पे आपको ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन का ये क्वेश्चन ज़रूर पूछते हैं कि इंडिया में शिफ्टिंग कल्टीवेशन को क्या कहते हैं, जूमिंग, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स, इंडिया की जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं, ठीक है, वहाँ पे जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन होता है उसको जूमिंग कहते हैं। अब देखिए जो हमारे ईस्टर्न स्टेट्स हैं, जो हमारी नॉर्दर्न स्टेट्स हैं, वहाँ पे कल्ट-, शिफ्टिंग कल्टीवेशन होता ही है, क्योंकि यहाँ पे के जो ट्राइबल पीपल्स हैं, जैसे मेघालय के गारो, खासी, जैनिता हैं, ठीक है, वो मूव करते रहते हैं। हमारे यहाँ पे गुज्जर, बकरवाल हैं, ये मूव करते रहते हैं, तो अपने साथ साथ क्या करते हैं, कल्टीवेशन जो है वो भी मतलब उसी रीजन में जाके करते हैं, that is shifting cultivation. और इंडिया में इसको क्या कहते हैं, झूमिंग, ठीक है। मिल्पा कहते हैं सेंट्रल अमेरिका में, रोका, ये रोका है, ठीक है, रोका कहते हैं ब्राज़ील में, आ, रोका, ठीक है, रोका कहते हैं ब्राज़ील में। उसके बाद लेडंग कहते हैं मलेशिया में, ठीक है, हुमा कहते हैं इंडोनेशिया में, और चीना कहते हैं श्रीलंका में। ये आपको नाम याद रखना है कि इन पर्टिकुलर रीजन्स में, इन पर्टिकुलर कंट्रीज में शिफ्टिंग कल्टीवेशन को इस नाम से जाना जाता है। क्लियर? अब उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा आता है that is intensive subsistence agriculture, ठीक है। जैसे सबसिस्टेंस Agriculture में हमने टू ग्रुप्स पढ़े ना, that is primitive subsistence agriculture, next intensive subsistence agriculture, ठीक है। इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture की अगर बात की जाए, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा Agriculture, अ, सिस्टम देखने को मिलता है, मतलब बहुत ज़्यादा ये एक्टिविटी डोमिनेट कर रही होती है, पर्टिकुलर उन रीजन्स में जहाँ पे, अ, डेंस पॉपुलेटेड रीजन्स होते हैं एशिया के। अब डेंस पॉपुलेटेड रीजन्स एशिया के कहाँ पे हैं, जहाँ पे मानसून क्लाइमेट होता है, क्योंकि मानसून क्लाइमेट में ही तो ये Agriculture करते हैं। हमारे इंडिया में देखिए ना, मानसून की वजह से Agriculture मतलब को Agriculture सिस्टम कितने अच्छे से चलता है, ठीक है। उससे क्या होता है कि उसे वाटर की नीड जो होती है वो भी पूरी हो जाती है। तो जितने भी डेंसली पॉपुलेटेड रीजन्स हैं मानसून एशिया के, वहाँ पे हमें इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture देखने को मिलता है। यहाँ पे आप एक चीज़ याद रखेंगे, सबसिस्टेंस में हमने ये चीज़ देखी कि बहुत ज़्यादा मतलब एरिया होता है उन लोगों के पास, है ना। लेकिन इंटेंसिव सबसिस्टेंस में डेंस पॉपुलेटेड रीजन्स होते हैं, उन लोगों के पास उतनी ज़्यादा ज़मीन नहीं होती है, लेकिन प्रोडक्शन ज़्यादा से ज़्यादा होती है, ठीक है। अब टू टाइप्स के इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture होते हैं, ठीक है। इसमें first one that is intensive subsistence agriculture dominated by wet paddy cultivation. एक वो टाइप जिसमें पैडी की कल्टीवेशन की जाती है, wet paddy cultivation, you know paddy cultivation rice जहाँ पे हम ग्रो करवाते हैं, ठीक है, राइस क्रॉप। यहाँ पे जो डोमिनेट कर रही होती है that is rice crop, ठीक है। लैंड होल्डिंग्स जो है यहाँ पे बहुत स्मॉल देखने को मिलता है, वही जैसे अभी मैंने आपको बताया due to high density of population की वजह से, ठीक है। फार्मर्स जो होते हैं वो काम करते हैं अपने मतलब फैमिली इंटायर पूरी की पूरी फैमिली जाके खेतों में काम करते हैं। अब हमारे यहाँ पे देखिए जहाँ पे भी पैडी कल्टीवेशन देखने को मिलता है, पूरी की पूरी फैमिली जाके वहाँ पे काम करते हैं, मतलब फीमेल्स तो जे एंड के में नहीं करते, लेकिन अगर आप बाहर चले जाएँगे तो आपको वहाँ पे फीमेल्स भी काम करती हुई दिखेंगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मशीनरीज जो है उसका लिमिटेड यूज़ किया जाता है, ठीक है। फार्म यार्ड मैन्योर का यूज़ किया जाता है सॉइल की फर्टिलिटी को मेंटेन करने के लिए, ठीक है। तो intensive subsistence dominated by wet paddy cultivation में राइस क्रॉप को ग्रो करवाया जाता है, क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट वन आता है इसी का दूसरा part, that is intensive subsistence agriculture dominated by crop other than paddy. Paddy cultivation के अलावा जो क्रॉप्स ग्रो करवाई जाती हैं, मतलब जहाँ पे डेंस पॉपुलेशन रह रही है वहाँ पे उसको intensive subsistence agriculture dominated by crop other than paddy कहेंगे, ठीक है। उसमें क्या होता है कि आप देखिए डिफरेंट रिलीफ फीचर्स की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से, सॉइल की वजह से, क्योंकि डिफरेंट टाइप्स की सॉइल अलग-अलग रीजन में पाई जाती है, हर जगह पे आपको सेम टाइप की सॉइल देखने को नहीं मिलेगी, या फिर अदर जितने भी जियोग्राफिकल फीचर्स जो है वो डिफर करते हैं, क्योंकि होल टोपोग्राफी हमारी डिफर करती है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि हर जगह पे हम देखें तो वहाँ पे पैडी कल्टीवेशन नहीं हो पाती है। मतलब हर जगह पे अगर हम देखें कि राइस की कल्टीवेशन होगी वो नहीं होगी, वो तो प्लेन एरियाज़ में होगी, वो भी वहाँ पे जहाँ पे वाटर अवेलेबल है, अदरवाइज प्लेन एरियाज़ में भी नहीं होती है। बाकी जो एरियाज़ है हमारे यहाँ पे टोपोग्राफी में देखिए हिल्स भी हैं, माउंटेन्स भी हैं ना, प्लेट्यूज भी हैं, ठीक है। तो वहाँ पे क्लाइमेट भी डिफर करता है, कहीं पे वाटर अवेलेबल होता है, कहीं पे नहीं होता, कहीं पे बारिशें ज़्यादा होती, कहीं पे नहीं भी होती हैं ना। सॉइल भी डिफर डिफरेंट टाइप की है, ब्लैक सॉइल हो गई, रेड हो गई, ठीक है, उसके बाद लिटराइट सॉइल हो गई, ये सारी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के सॉइल के बेसिस पे यहाँ पे अगर देखें तो हर जगह पे पैडी की कल्टीवेशन ही नहीं होती है। Many parts of the Indian, many parts of the in monsoon Asia, ठीक है। अब मानसून एशिया में हमने पहले देखा कि पैडी की कल्टीवेशन होती है, लेकिन वो भी हर जगह पे नहीं होगी, ठीक है। अब उसके लिए क्या होता है कि बहुत सारी अदर क्रॉप्स है उनकी कल्टीवेशन की जाती है उन एरियाज में, जैसे वीट हो गया, सोयाबीन हो गया, बार्ले हो गया, ठीक है, इन इनको कल्टीवेट किया जाता है, ठीक है। जैसे नदर्न चाइना देखिए वो भी तो मानसून एशिया का पार्ट है, ठीक है। मंचूरिया भी मानसून एशिया का पार्ट है, ठीक है। सॉरी मंचूरिया नहीं आएगा मानसून एशिया का पार्ट, ठीक है। उसके बाद North Korea, South North Japan, ठीक है। इन रीजन्स में अगर हम देखें तो इन रीजन्स में क्या होता है, इतनी सारी क्रॉप्स की कल्टीवेशन की, की जाती है। कौन कौन सी, वीट, सोयाबीन, बार्ले, ये सारी चीज़ें, ठीक है। अब इंडिया में अगर देखें तो इंडिया में वीट की जो कल्टीवेशन की जाती है वो वेस्टर्न पार्ट्स में की जाती है, किसके, इंडो गंगेटिक प्लेन्स में। अब इंडो गंगेटिक प्लेन्स हमारा बहुत बड़ा रीजन है, है ना, वहाँ उसके वेस्टर्न पार्ट में वीट की कल्टीवेशन की जाती है। जैसे अब पंजाब, हरियाणा जो है ये बहुत आ, मतलब यहाँ पे वीट डोमिनेट करती है ये क्रॉप, ठीक है। और मिलेट्स जो हैं वो ग्रो करवाए जाते हैं dry parts of western and southern India. Southern India में जहाँ पे हमारा हॉट क्लाइमेट है, जहाँ पे हमारे ड्राई पार्ट्स हैं, ठीक है, जहाँ पे मतलब उतना ज़्यादा बारिश नहीं हो रही है, या फिर वेस्टर्न पार्ट्स जैसे राजस्थान का सेमी एरिड रीजन जो हम कहें है ना, वहाँ पे मिलेट्स की कल्टीवेशन की जाती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अब हम इस मैप पे देखेंगे, अब देखिए राइस जो यहाँ जहाँ पे राइस डोमिनेट कर रहा है, राइस की जो कल्टीवेशन हो रही है, जो ये ब्लैक शेड से सारा का सारा किया हुआ ये सब पैडी कल्टीवेशन का रीजन है, ठीक है। पैडी कल्टीवेशन का रीजन है तो यहाँ पे आप देखिए इंडिया में पैडी कल्टीवेशन कहाँ पे हो रहा है ना, जो कोस्टल रीजन से सबसे ज़्यादा यहीं पे हो रहा है। जो इंडो गंगेटिक रीजन है ये भी यहाँ पे भी पैडी कल्टीवेशन देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद साउथ ईस्ट एशिया जो पूरा है यहाँ पे आपको पैडी कल्टीवेशन देखने को मिलेगा, ठीक। उसके बाद अदर क्रॉप्स जो ग्रो करवाई जाती है वो हमारा ये जापान आ गया, ठीक है, ये जापान आ गया, नॉर्थ कोरिया आ गया, ये मंचूरिया का थोड़ा सा रीजन आ गया, ठीक है, नॉर्थ चाइना आ गया। यहाँ पे क्या होता है अदर क्रॉप जैसे वीट, बार्ले आ गया, ठीक है, मिलेट्स आ गया, इनकी कल्टीवेशन की जाती है। क्यों की जाती है वो मैंने आपको रीज़न बताया, क्योंकि होल जो हमारी टोपोग्राफी, क्लाइमेट, सॉइल है वो डिफर करती है one place to another place, okay. तो नेक्स्ट देखिए, next that is the plantation agriculture, ठीक है। नेक्स्ट जो एक्टिविटी आती है that is the plantation agriculture. अगर प्लांटेशन Agriculture की बात करें तो सबसे पहले प्लांटेशन Agriculture को इंट्रोड्यूस ही यूरोपियन कंट्रीज ने करवाया था, ठीक है। यूरोपियन ने क्या किया था? ट्रॉपिकल रीजन्स में सबसे पहले प्लांटेशन Agriculture की कल्टीवेशन की थी, ठीक। अब आ, कुछ इंपॉर्टेंट प्लांटेशन क्रॉप्स हैं, जैसे टी हो गया, कॉफ़ी हो गया, ठीक है, कोका हो गया, रबर हो गया, कॉटन हो गया, ऑयल पाम हो गया, शुगर कैन हो गया, ठीक है, बनानाज हो गया, पाइन हो गया। तो इनकी जो कल्टीवेशन की जाती है, ठीक है, इसी को प्लांटेशन Agriculture कहते हैं, ठीक। अब फ्रेंच जो थे, फ्रेंच ने इस्टेब्लिश किया था कोका और कॉफ़ी प्लांटेशन को वेस्ट अफ्रीका में। सबसे पहले फ्रेंच ने ही एस्टैब्लिश किया था कोका और कॉफ़ी प्लांटेशन को वेस्ट अफ्रीका में, ठीक है। सबसे पहले उन्होंने ही कल्टीवेशन किया था इसका, ठीक। जैसे इंडिया में ब्रिटिश रूल था पहले, तो ब्रिटिशर्स जितने भी थे उन्होंने क्या किया, लार्ज टी गार्डन्स बनाए इंडिया और श्रीलंका में। अब आपको पता है कि इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में जहाँ पे आसाम है, वहाँ पे जो है वो प्लांटेशन Agriculture की जाती है, वहाँ पे टी टी की कल्टीवेशन सबसे ज़्यादा हो रही है, वहाँ से इंडिया एक्सपोर्ट भी बहुत ज़्यादा कर रहा है ना। उसके बाद साउथ इंडिया में भी हमारे यहाँ पे टी और कॉफ़ी की कल्टीवेशन हो रही है, जैसे बाबा बुदन हिल्स हैं साउथ इंडिया में, वहाँ पे उन हिल्स पे, ठीक है। उसके बाद श्रीलंका में टी की कल्टीवेशन सबसे ज़्यादा हो रही है। इवन कि श्रीलंका का आप एरिया देखिए, एरिया कितना सा है ना, वहाँ पे black tea, green tea, white tea, तीन टाइप्स की टी वहाँ पे कल्टीवेशन उन टी की की जाती है और पूरे वर्ल्ड में एक्सपोर्ट किया जाता है, ठीक है। उसके बाद शुगर केन बनाना प्लांटेशन जो है वेस्ट इंडीज़ में इसकी कल्टीवेशन की जाती है, क्लियर। अब यहाँ पे आप देखेंगे प्लांटेशन Agriculture बेसिकली क्या होता है, ये देखिए, ये हमारा जो इमेज है ये आ, इंडिया की नॉर्थ ईस्ट की है, आसाम में। यहाँ पे देखिए ये टी की कल्टीवेशन की जा रही है, लीव्स को प्लक कर रहे हैं, ठीक है। इस तरह से टी की, कॉफ़ी की, अदर जो क्रॉप्स हैं उनकी कल्टीवेशन की जाती है डिफरेंट रीजन्स में, उसी को हम प्लांटेशन Agriculture कहते हैं, क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट देखिए एक्सटेंसिव कमर्शियल ग्रेन कल्टीवेशन क्या होता है, ठीक है। एक्सटेंसिव कमर्शियल ग्रेन कल्टीवेशन की अगर बात की जाए, कुछ हमारे यहाँ पे सेमी एरिड लैंड है जो कि मिड लैटिट्यूड रीजन में पाई जाती है, वहाँ पे एक्सटेंसिव कमर्शियल ग्रेन कल्टीवेशन की जाती है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इसमें जो कल्टीवेशन की जाती है क्रॉप्स की, उसको टोटली कमर्शियल बनाया गया है। जैसे प्लांटेशन Agriculture भी कमर्शियल है, ऐसा नहीं कि वो नहीं है। उसमें भी आप देखिए कॉफ़ी, टी, अदर जो भी क्रॉप्स हैं उनकी प्रोडक्शन की जाती है, ठीक है, कल्टीवेशन की जाती है, देन प्रोडक्शन जितनी होती है उससे वो एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं, वर्ल्ड मार्केट तक लेके जा रहे हैं ना। उसी तरह जो ग्रेन कल्टीवेशन हो रही है, ठीक है, इसमें क्या है, इसमें ये टोटली कमर्शियल है, टोटली, ठीक है। इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट प्रिंसिपल क्रॉप है that is wheat, ठीक है। और ये कहाँ पे है, semi arid regions of mid latitudes, जो हमारे मिड लैटिट्यूड के जो रीजन है जहाँ पे सेमी एरिड टाइप का क्लाइमेट है मतलब सेमी एरिड रीजन है ना। सेमी एरिड क्या हो गया कि ड्राई है बट उतना भी ड्राई नहीं है, वहाँ पे थोड़ी बहुत रेनफॉल होती रहती है, ठीक है। और वहाँ की जो प्रिंसिपल क्रॉप है that is wheat. Other crop से कॉर्न हो गया, बार्ली हो गया, ओट हो गया, राई हो गया, इन क्रॉप्स की कल्टीवेशन की जाती है यहाँ पे, ठीक है। और इस टाइप का जो Agriculture है ये सबसे ज़्यादा मतलब बेस्ट डेवलप्ड माना जाता है यूरेशियन स्टेपीज में, मतलब जो भी ग्रास लैंड्स है ना वर्ल्ड में, इंपॉर्टेंट ग्रास लैंड्स, उन ग्रास लैंड्स में एक्सटेंसिव कमर्शियल ग्रेन कल्टीवेशन किया जाता है, ठीक है। बेस्ट डेवलप्ड कहाँ पे है इस टाइप का Agriculture? यूरेशियन स्टेपीज में, कैनेडियंस में, ठीक है, अमेरिकन प्रेयरीज में। ये स्टेपीज, प्रेयरीज, ठीक है, ये सारे क्या हैं, ये ग्रासलैंड है, ये ग्रासलैंड्स के नाम है, ठीक है। Pampas of Argentina, velds of South Africa, Australian downs, ठीक है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के जो ग्रासलैंड है उनको डाउन्स कहा जाता है। साउथ अफ्रीका में जो ग्रासलैंड रीजन है जिसको वेल्ड कहा गया, वहाँ पे इस टाइप की कल्टीवेशन होती है, ठीक है। अर्जेंटीना के जो पैम्पस रीजन है, जो वहाँ का ग्रासलैंड रीजन है, वहाँ पे कमर्शियल ग्रेन कल्टीवेशन किया जाता है, ठीक है। प्रियारीज ग्रासलैंड में, ठीक है, स्टेपीज ग्रासलैंड में, इन डिफरेंट रीजन्स में वहाँ पे हमें एक्सटेंसिव कमर्शियल ग्रेन कल्टीवेशन देखने को मिलता है। अब अब हम इसको मैप के ऊपर देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे एक्सटेंसिव कमर्शियल ग्रेन जो कल्टीवेशन है वो कहाँ कहाँ पे वर्ल्ड में किस किस पार्ट पे किया जाता है, ठीक है। अब एक्सटेंसिव कमर्शियल ग्रेन कल्टीवेशन में अभी हमने देखा कि यूरेशियन स्टेपीज, ठीक है, यूरेशियन स्टेपीज रीजन जो है वो कौन सा है हमारा, वो ये वाला रीजन है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे एक्सटेंसिव कमर्शियल ग्रेन कल्टीवेशन किया जाता है, जिसमें वीट आ गया, ओट्स आ गया, बार्ली आ गया, राई आ गया, इन क्रॉप्स की कल्टीवेशन की जाती है, ठीक है। साउथ अफ्रीका का जो वेल्ड रीजन है वो ये वाला है, यहाँ पे इस टाइप की Agriculture सिस्टम होता है। ऑस्ट्रेलिया का जो डाउन्स रीजन है, डाउन्स जो ग्रासलैंड है वो यहाँ पे है, इस रीजन में इस टाइप इस टाइप का जो Agriculture है वो किया जाता है, ठीक है। साउथ अमेरिका, ठीक है, साउथ अमेरिका में जो है वो हमारा देखिए प्रियारीज, ठीक है, सॉरी नॉर्थ अमेरिका में प्रियारीज रीजन ये आ गया हमारा, ठीक है, कौन सा आ गया, प्रियारीज रीजन, ठीक है। उसके बाद ये हमारा पैम्पस रीजन आ गया, ठीक है, अर्जेंटीना का पैम्पस रीजन, ये प्रियारी रीजन नॉर्थ अमेरिका का, ये साउथ अफ्रीका का वेल्ड रीजन, ये ऑस्ट्रेलिया का डाउन्स रीजन, यूरेशियन का स्टेपीज रीजन। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हमें एक्सटेंसिव कमर्शियल ग्रेन कल्टीवेशन देखने को मिलता है, क्लियर। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे दैट इज़ मिक्स्ड फार्मिंग, ठीक है। मिक्स्ड फार्मिंग ये नाम से ही आप समझ जाएँगे कि मिक्स्ड फार्मिंग अगर बोला तो मिक्स्ड का मतलब यहाँ पे बहुत सारी क्रॉप्स को एट अ टाइम यहाँ पे ग्रो करवाया जाता है और उसके साथ साथ एनिमल्स की रेयरिंग भी यहाँ पे की जाती है, ठीक है। इस टाइप का जो कल्टीवेशन होता है ये भी टोटली कमर्शियल होता है, ठीक है। कमर्शियल you know जो जहाँ जिसके थ्रू बहुत ज़्यादा पैसा कमाया जाता है, ठीक है।
इस टाइप का जो कल्टीवेशन होता है ये highly developed parts of the world में देखने को मिलता है। मतलब जो बहुत ज़्यादा डेवलप्ड कंट्रीज हैं वर्ल्ड में, उन रीजन्स में मिक्स्ड फार्मिंग देखने को मिलती है, ठीक है। जैसे नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप, आपको पता है कि नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप जो है यहाँ पे हाई डेवलप्ड कंट्रीज है, ठीक है, तो उन कंट्रीज में मिक्स्ड फार्मिंग देखने को मिलता है। उसके बाद ईस्टर्न नॉर्थ अमेरिका में मिक्स्ड फार्मिंग देखने को मिलता है, ठीक है, पार्ट्स ऑफ यूरेशिया कुछ, ठीक है, temperate latitudes of southern continents जो भी हैं, हमारे जितने भी सदर्न कॉन्टिनेंट्स हैं उनका जो भी टेम्परेट लैटिट्यूड रीजन्स में जो भी कंट्रीज लाई करती है वहाँ पे मिक्स्ड फार्मिंग देखने को मिलता है, ठीक है। मिक्स्ड फार्मिंग का मतलब क्या होता है? Integration of crops and livestocks, मतलब क्रॉप्स भी तो बहुत सारी ग्रो करवाई जाती है एट अ टाइम, उसके साथ साथ लाइव स्टॉक की रेयरिंग भी की जाती है, ठीक है। क्रॉप्स जैसे वीट, बार्ले और राई, मेज, इनकी कल्टीवेशन की जाती है। और एनिमल्स जैसे कैटल, शीप, पोल्ट्री में जो भी ये हमारे मुर्गे मुर्गियाँ आते हैं, इनकी क्या की जाती है? रेयरिंग की जाती है, ठीक है। अब मिक्स्ड फार्मिंग में आप देखेंगे कि वर्ल्ड में कहाँ कहाँ पे होती है मिक्स्ड फार्मिंग, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे मिक्स्ड फार्मिंग का जो रीजन है वो हमारा साउथ अफ्रीका का जो ये सदर्न मोस्ट पार्ट है, ठीक है। यहाँ पे अर्जेंटीना का देखिए, ये पार्ट अर्जेंटीना का। अब नॉर्थ अमेरिका में यहाँ पे ये वही हमारा कैलिफोर्निया का ये पार्ट आप देखिए, ठीक है, ये यहाँ पे प्रेयरीज ग्रासलैंड है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे ही मिक्स्ड फार्मिंग देखने को मिलता है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखें तो ये हमारा पूरा का पूरा क्या है, ये यूरेशिया का पार्ट है, ठीक है, यहाँ पे हमें मिक्स्ड फार्मिंग देखने को मिलती है, ठीक है। तो इन रीजन्स में मतलब ये जो रीजन्स हैं ये बहुत ही ज़्यादा डेवलप्ड रीजन्स है, हाईली डेवलप्ड रीजन्स है। यहाँ पे क्रॉप क्रॉप की कल्टीवेशन की जाती है, साथ ही साथ एनिमल्स की रेयरिंग भी की जाती है, इसलिए इसको मिक्स्ड फार्मिंग कहते हैं। इस इमेज में आप देखिए मिक्स्ड फार्मिंग क्या होता है। यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे कितने सारे क्रॉप्स मीन्स क्रॉप्स की कल्टीवेशन की जा रही है ना, उसके साथ साथ ही एनिमल्स की रेयरिंग भी कर रहे हैं, तो इसको हम क्या कहेंगे, मिक्स्ड फार्मिंग। और मिक्स्ड फार्मिंग में एक चीज़ और भी होती है कि मतलब एक रो बनाई जाती है तो उन रोज़ में उन क्रॉप की कल्टीवेशन की जाती है। जैसे ये रो जो होगी ये एक एक क्रॉप की होगी, ये दूसरे क्रॉप की होगी, तीसरे क्रॉप की होगी। एट अ टाइम एक ही उस लैंड पे मतलब तीन तीन चार चार रोज़ बना के उन तीन तीन चार चार अलग अलग क्रॉप्स की कल्टीवेशन की जाती है, साथ में एनिमल्स की रेयरिंग भी की जाती है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, मिक्स्ड क्रॉपिंग। ओके।